दोस्तों, ये काफ़ी बड़ी खबर है, EPFO ने इसको जारी किया हुआ है। मैं आपको बता दूं कि removal of Aadhaar from the list of acceptable document as a date of birth proof, यानी आधार को जो है अब प्रूफ नहीं माना जाएगा आपके डेट ऑफ बर्थ का। ये बड़ी खबर निकल के आ रही है। EPFO ने इसको साफ साफ जारी कर दिया। EPFO का नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन ने 16 तारीख को सुबह सुबह इसको जारी किया। इसमें आप देख सकते हैं employ provident fund organisation ministry of labour and employment की तरफ से ये साफ साफ कहा गया है कि अब आधार को हम डेट ऑफ बर्थ नहीं मानेंगे। अगर आप अपना डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के तौर पे आधार को देते थे तो उसको अब एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। इसके regarding SOP on joint declaration issued by, ये सर्कुलर नंबर आप देख सकते हैं, इसके हो गया, रिटेलिएशन हो गया, वर्क एरियाज हो गया, ज्वाइंट डायरेक्शन हो गया, इन सभी को इन सभी सभी से जो है डिक्लेरेशन कर दिया गया है। और इसके रिगार्डिंग जो है नोटिफिकेशन जो है EPFO का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है इसको जारी किया गया है। इसमें क्या है कि in this connection a letter has been received from the UDI, यानी U, U I D A I. इसमें कहा गया है कि जो लोग आधार को डेट ऑफ बर्थ के लिए कर रहे हो उसको, उसको डिलीट कर दिया जाएगा, उसको लिस्ट को माना ही नहीं जाएगा। According the Aadhaar is being remove from the, the list of accepted documents in the correction. तो इसके हिसाब से EPFO ने इसको जारी किया। यहाँ पर पूरा डिटेल आप देख सकते हैं। साफ साफ कहना है कि अब आधार को हम डेट ऑफ बर्थ के तौर पर नहीं एक्सेप्ट करेंगे, यानी अब आपको डेट ऑफ बर्थ के लिए अलग से जो है पूरा डिटेल देना पड़ेगा, ना कि आधार के रूप में माना जाएगा। ये महत्वपूर्ण खबर था EPFO के जरिए जो कि मैंने उनके साथ आधार साझा किया है। और मैं आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। राय अपने comment में दीजिएगा, इसको share जरूर करिएगा। धन्यवाद।